नमस्कार, मैं नारद मुनि हूँ। आज मैं आपको प्रकृति की देवी Aranyani की कहानी सुनाने जा रहा हूँ। उनकी कथा हमारी पृथ्वी और पर्यावरण की रक्षा से जुड़ी है। Aranyani, जो प्रकृति और सभी जीवों की देवी हैं, उनका जन्म प्रकृति की रक्षा के लिए हुआ था। वह पेड़ों, पौधों, जलाशयों और सभी जीवों की रक्षक हैं। हम अक्सर अन्य देवताओं की बात करते हैं, लेकिन Aranyani की महिमा को भूल जाते हैं। वह हर उस चीज में उपस्थित हैं जो हमारे चारों ओर है, पेड़, पौधे, जानवर और नदियां। प्राचीन काल में जब पृथ्वी पर संतुलन बिगड़ने लगा और मनुष्यों ने प्रकृति का दोहन करना शुरू किया, तब देवी Aranyani प्रकट हुई। उनकी उत्पत्ति भगवान ब्रह्मा के संकल्प से हुई, जिनकी इच्छा थी कि पृथ्वी पर एक ऐसी शक्ति हो जो वनस्पतियों और जीवों की रक्षा कर सके। Aranyani हमारे जीवन का आधार है। वह हमें शुद्ध वायु, स्वच्छ जल और जीवन जीने के लिए आवश्यक संसाधन प्रदान करती है। उनके बिना हमारा अस्तित्व असंभव है। इसलिए हमें Aranyani की महिमा को पहचानना चाहिए और उनकी रक्षा करनी चाहिए। समय के साथ Aranyani का पुनर्जन्म ऑस्ट्रेलिया के Daintree Rainforest में Ruju के रूप में हुआ। Ruju का जन्म पर्यावरण की रक्षा और भ्रष्टाचार के खिलाफ लड़ाई लड़ने के लिए हुआ। Ruju का बचपन जंगल में ही बीता, जहां उन्होंने पेड़ों और जानवरों से शिक्षा पाई। उन्होंने हर पेड़ की कटाई और नदी की प्रदूषित धारा का दर्द महसूस किया। शहर में भ्रष्ट राजनेता और बड़े उद्योगपति मिलकर पर्यावरण का दोहन कर रहे थे। आम जनता पर टैक्स का बोझ बढ़ता जा रहा था, जबकि अमीर लोग अपने निजी विमानों में यात्रा कर रहे थे। आम लोग पर्यावरण की बिगड़ती स्थिति और बढ़ते टैक्स से जूझ रहे थे। सरकार और राजनेता सिर्फ आम जनता पर ही शिकंजा कस रहे थे। एक रात Ruju ने सपना देखा, जिसमें उन्होंने पर्यावरण को हो रही क्षति को महसूस किया। उन्होंने निश्चय किया कि वह न्याय लाने के लिए आगे आएंगी। Ruju एक साधारण लड़की का रूप धारण कर शहर में आई। उन्होंने भ्रष्टाचार को खुद देखने का निश्चय किया। शहर में Ruju को पर्यावरण के लिए लड़ने वाले कार्यकर्ता मिले। उन्होंने उनके साथ अपने संघर्षों और संकल्प को साझा किया। Ruju और उनके नए मित्रों ने गुप्त रूप से भ्रष्टाचार के प्रमाण इकट्ठा करना शुरू किया। एक बड़े समारोह में Ruju ने भ्रष्ट राजनेताओं का सामना किया और उन्हें जनता के सामने बेनकाब किया। राजनेताओं ने आरोपों को नकारते हुए Ruju का मजाक उड़ाया और उन्हें आदर्शवादी सपना देखने वाला बताया।
दिव्य ऊर्जा की लहर के साथ Ruju ने अपना असली रूप प्रकट किया। वह प्रकृति की देवी Aranyani के रूप में सामने आई। Ruju ने अपनी शक्तियों से वनस्पतियों को बुलाकर भ्रष्ट नेताओं को जकड़ लिया। उन्होंने उन्हें प्रकृति के कानूनों के अनुसार न्याय देने की घोषणा की। भ्रष्ट राजनेताओं को जंगल के बीच ले जाकर दंडित किया गया। जनता के लिए यह न्याय की जीत थी। Ruju की कार्यवाही से प्रेरित होकर लोग उठ खड़े हुए और अपने नेताओं से न्याय और पर्यावरण संरक्षण की मांग की। भ्रष्ट नेताओं की गिरफ्तारी और भ्रष्टाचार नेटवर्क के टूटने के बाद नए पर्यावरणीय नियम बनाए गए। Ruju ने जंगलों, नदियों और वन्य जीवों को पुनर्स्थापित करने के प्रयासों का नेतृत्व किया। Ruju की सतर्क दृष्टि में मानवता और प्रकृति के बीच संतुलन स्थापित हुआ, जिससे सभी के लिए समृद्ध भविष्य सुनिश्चित हुआ। कहानी एक उज्जवल, हरे भरे भविष्य की दृष्टि के साथ समाप्त होती है, जहां Ruju की विरासत हर वृक्ष, नदी और जीव में जीवित रहती है।